नमस्ते दोस्तो आज की केस बहुत हीं इंटरेस्टिंंग है यह केस एक ऐसी केस है टूर गाइड की जिने चेस्टपेन होता है चलते समय तो यह जब चलते हैं तो इन्हें काफी सास पूलता है इनका चेस्थम होता है तो यह सारा कॉंप्रेंट लेकर वो अलोपेथी डॉक्टर के आँ गए उन्होंने एंजोग्राफी कराई उन्होंने बताया कि आपको ब्लॉक्रियस की तक्रीफ है आपके जो हाट के नसे हैं वो पुरी तरीके से ब्लॉक हो चुकी और आपको सर्जरी करानी होगी एं इतका वजन बढ़ने की इनको इंबके सभी है उसके कारन उनको बहुत लोस भी हो रहा है तो जब हो माधवाग में आये तो उन्हें इतने सारे दवायया चालू थी निकोराइन, प्रोपिटाइब, रैंकेज, टॉर्वेस यह जो नॉर्मल ही दवाइया दी जाती है एक लॉकरिस को पेशेंट को यह सारी दवाइया उनकी चल रही थी बीपी भी इनको था पिछले चार सालों से तो माधोबाद के इंद्रयनगर ब्रांच में नोंने विजिट किया और डॉक्टर मंजुशा ने इस पेशेंट को एग्जामीन करके इनकी ट्रिटमेंट शुरू की तो एग्जामीनेशन के दोरण हमने देखा कि इनका वजन है वो 91 kg है, BMI 35 है तो ये एक high BMI के पेशेंट है यानि कि इनका वजन जो नॉर्मल होता है उससे वजन जादा है ब्लड प्रेशर भी higher side में है 150 by 100 दिख रहा है, heart rate जो है वो भी 100 है वो भी जादा है view to magnitude है, यानि कि heart की जो ताकत होती है, वो ताकत सिर्फ 6.65 है तो ये इतना कम ताकत होना, यानि कि ये hardly 2 या 3 मिनिट चल सकते हैं उसके बाद इनको chest पे या दम लगना, ये होना ही होना है तो इतनी कम इनकी ताकत हो चुके थी और आप QDAQ के report में अगर heart की pumping power चेक करें तो वो 45% ही थी, जो की normal victim में 60% होता है heart की pumping power, वो ये pumping power भी इनकी कम हो चुती थी मादोबाग में हमारे पास इसके लिए बहुत अच्छी treatment है जो हम पंचकर्म करते है, आयरिवेदिक diet देते है, आयरिवेदिक medicine देते है और patient के condition की अनुसार उसको yoga, exercise ये सारा कुछ कराते है same treatment हमने इनको भी दी, हमारे क्लिनिक में ही और क्लिनिक में जब ये treatment ले रहे थे तो आप result देख सकते हो 91 kg का जो weight था, वो 80.3 पर आ गया, यानि के near about 11 kg का weight loss हुआ 35 का BMI 27 पर आ गया, slowly slowly nearby normal range में वो आ रहे है 150 और 100 जो BP रहा करता था, वो BP अब 108 और 76 पर आ चुका है pulse rate भी 100 से आकर 80 पर आ गया, ये pulse rate कम होना भी ये बताता है कि heart जो पहले बहुत जादा speed से काम करना था, वो अब normal speed से काम करने लग गया है और यहाँ पर आप देखोगे कि heart की ताकट जो सिर्फ 6.6 थी VO2max वो अब 32 पर पहुँच गई है, जो की एक highest limit होती है heart के VO2max की सबसे अच्छी बात इनकी जो pumping power 45 पर आ गई थी, वो अब normal हो चीकी है, 60 to 65% इनका ejection fraction बढ़ चुका है जो की बहुत ही significant improvement यहाँ पर हम देख सकते हैं, इनका ejection fraction नीर अब 15% से बढ़ा है और भी आप देखोगे कि इनकी जो alopathy की दवाईया थी, वो alopathy की दवाईया भी बंद करने में हम successful रहें, हमने उनकी anti-engineals भी बंद करती, अभी हमने सिव उन्हें eco-sprint 75 पर ही रखा है और उन्हें किसी भी प्रकार का chest pain, किसी भी प्रकार का दम लगना, यह कुछ भी नहीं है, वो treadmill पर 15 minute अच्छी तरीके से चल पाते हैं, दोड़ पाते हैं, और अपना काम होत अच्छी तरीके से वो आप कर पा रहे हैं cholesterol की levels आप देखोगे, तो cholesterol में triglyceride जो था, वो काफी बड़ा हुआ था, 745 था उनका triglyceride और वो treatment के बाद 120 पर आ गया, cholesterol levels भी कम हुए है, LDL लेवल भी कम हुआ है उनका, और HDL लेवल भी ने maintain रहा है, इनका improvement के बाद भी यह उनके report से lipid profile के जिसमें हम देख रहे हैं कि वो चीज़े कम हुई है, 2DAGO के report में आप देखोगे कि 45% का ejection fraction, 60% यहाँ पर हमें report में दिख रहा है, heart की pumping बड़ी हुए दिख रही है, यहाँ पर जब हमने CTN जोग्राफिक कराई, तो blockages भी देख लेते, कम हुए या नही हुए, तो यहाँ पर आप देखोगे कि blockages भी हमें कम होते हुए उनके यहाँ पर दिखे है, हमने इनका CTN जोगा volumetric analysis कराया था, उसमें हमने देखा कि इनके जो blocks है, वो 144 points से यहाँ पर कम होते हुए हमें दिखे है, पुरे total atherm over room 144 cube से कम हुआ है, यह test में percentage भी देखी ज exactly पता चल जाता है, कितना MMQ block जो है, वो कम हो रहा है, तो यह भी accurate test है, इसे कहते है, coronary CT angio volumetric analysis, तो यह test भी आप करवा सकते हैं चेक करने के लिए कि आपके blockages में क्या problem है, तो यह सारा कुछ achievement होने के बाद में इनका अपने profession में बहुत फाइदा हुआ है, इनका जैसे कि म तो वो अच्छी तरीके से कर पा रहे है, अभी इनको पुरा world का टूर करना है, तो वो टूर भी है, असानी से आप कर पाएंगे और यह पूरी तरीके से confident हो गए है, इसको करने के लिए, तो यह जो improvement है, इसका credit, डॉक्टर मंजुशा को देना पड़ेगा, इनों ने इनको ट्रिट किया था, तो अगर आपको भी heart के problem है, चलने में दम लगता है, या फिर सीने में दर्द होता है, या फिर blockages है, या फिर डॉक्टर में आपको angioplasty या bypass surgery कई है, तो आप माधोबग में आकर treatment ले सकते हो, माधोबग के सारे branches में हम इसकी treatment करते हैं, थेंक्यू.